हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे laccha aachar की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे बिना धूप में रखे आप घर के अंदर ही तैयार कर सकते हैं और आप सालों साल इसे खा सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं कच्चे आम को अच्छे से धो ली हूँ और उसे अच्छे से छील ली हूँ। उसके बाद मैं इसका कद्दूकस कर रही हूँ। कद्दूकस करने के बाद आप इसे किसी भी कांच के बर्तन में ऐसे रखें, नहीं तो इसके खटास से आपका स्टील का बर्तन ख़राब हो सकता है, क्योंकि इसे हमें करीब दो दिन तक रखना है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच नमक, एक टीस्पून हल्दी पाउडर और ये एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। और साथ ही मैं इसमें एक चम्मच दरदरा कूटा हुआ पीला सरसों डाल रही हूँ। अगर आपके पास पीला सरसों नहीं है तो आप का, काला सरसों भी डाल सकते हैं। और साथ ही हाफ़ टी स्पून अजवाइन। और मैं एक चम्मच इसमें मेथी का दाना और एक चम्मच सौंफ डाल के इसको दरदरा कूट रही हूँ मसाले को। अब मैं चार से पाँच चम्मच सरसों का तेल गर्म कर रही हूँ, क्योंकि अचार के लिए आप हमेशा सरसों का तेल ही यूज़ करें। तेल को अच्छे से गर्म हो जाने के बाद इसमें मैं काला सरसों डाल रही हूँ, इससे इसका तड़का लगा रही हूँ। और जो आ, मेथी और सौंफ को मैंने दरदरा कूटा था वो इसको डाल रही हूँ इसमें। और गैस का फ्लेम यहाँ पे ऑफ़ कर दें, क्योंकि थोड़ा देर ये हीट रहेगा इसमें, इसलिए उससे ये अच्छे से हो जाएगा, पक जाएगा। ये देखिए, अब आप कांच के बर्तन में सावधानी पूर्वक डालें, क्योंकि आपका कांच का बर्तन टूट भी सकता है, इसलिए धीरे धीरे इसे आराम से डालें थोड़ा थोड़ा ऑयल, क्योंकि गर्म है। थोड़ा थोड़ा डाल के इसे आराम से चलाते जाएं, एक साथ सारा ऑयल ना डालें इसमें। ये देखिए, इसमें सारा ऑयल मैंने धीरे धीरे डाल दिया है। और साथ ही इसमें मैं दो टेबल स्पून सिरका डाल रही हूँ। इससे जो अचार का है सेल्फ लाइफ वो बढ़ जाएगा और आपके अचार कभी ख़राब नहीं होंगे। आप सालों तक इसे स्टोर करके किसी भी कांच के जार में रख सकते हैं और साल तक इसे इसका आप स्वाद ले सकते हैं। तो अब मैं इसको ढाँक के दो दिन के लिए रख दूँगी और इसे बीच-बीच में आप दो दिन तक चलाते रहें।
ये देखिए लगभग दो दिन हो चुका है और मैं बीच में इसे चलाती रही हूँ। ये देखिए कितना अच्छे से ये जो इसका अचार है, laccha aachar तैयार हो चुका है, बिल्कुल ऑयल इसने छोड़ दिया है अच्छे से। तो फ्रेंड्स, बिना धूप में रखे आपका ये laccha aachar अब बनके तैयार हो चुका है। आप इसे पराठे के साथ या नान के साथ खा सकते हैं और कांच के जार में भर के आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे आपसे लच्छा कच्चे आम का मुरब्बा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये देखिए, इसके लिए मैं कच्चे आम को अच्छे से धो के छील ली हूँ और इसे भी मैं बिना आग जलाए ही तैयार करूँगी। ये देखिए, सारे आम को मैंने छील लिया अच्छे से और फिर इसका मैं कद्दूकस करके इसे सबको कद्दूकस कर लूँगी। इस तरह से इसके लंबे लंबे ऐसे हमें स्लाइस निकालने हैं कद्दूकस करके। उसके बाद मैं एक बड़े से बर्तन में इसे डाल रही हूँ। आप जितना आम लेंगे उतना ही आपको इसमें चीनी भी डालना है। आप किसी भी व्रत में इसे खा सकते हैं क्योंकि इसमें नमक बिल्कुल नहीं डलता। अब इसमें मैं ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ, थोड़ा सा मगज, थोड़े से काजू और थोड़े से किशमिश और थोड़ा सा अजवाइन डाल रही हूँ इसमें मैं। और इसे अच्छे से पहले आप मिक्स कर लें। और मिक्स करके इसे फिर पाँच से छः घंटे के लिए छोड़ दें घर के अंदर ही। इसे घर से बाहर अभी ना निकालें। अगर आप डायरेक्ट इसको धूप में रख देंगे तो ये क्रिस्टल फॉर्म में आ जाएगा, इसलिए पहले इसे ढाँक के घर के अंदर इसे छोड़ दें। इसे मैं बिना गैस जलाए ही इसका मुरब्बा तैयार करूँगी। तो ये मैं आपको बता रही हूँ कि पाँच से छः घंटे के बाद इसका जो चीनी है वो मेल्ट हो जाएगा। तो इसे पहले आप कोई भी कॉटन का कपड़ा यूज़ कर लें, उससे अच्छी तरह से दोनों तरफ बांध लें ताकि इसमें कोई भी डस्ट जब बाहर आप इसे रखें तो ना आए।
ये देखिए, पाँच से छः घंटे के बाद मैं इसको आपको दिखाती हूँ कि इसने अच्छे से इसमें पानी छोड़ दिया है। तो इस स्टेज पे हमें इसे एक बार चलाना है और फिर तीन दिन तक लगभग इसे धूप में ही रखना है। इस पे, इसे गैस पे चढ़ा के रखने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, इसने कितना पानी छोड़ दिया है। अब इसे तीन दिन तक आप धूप में इसको रखते रहें, जहाँ पे तेज़ धूप आ रहा हो वहीं पे रखें। ये देखिए, लगभग तीन दिन के बाद आपका जो मुरब्बा है बिल्कुल तैयार हो चुका है। सारा पानी इसने एब्जॉर्ब कर लिया है और तीन दिन तक मैं इसको चलाती रही हूँ, इसका कपड़ा हटा हटा के। तो आप भी जब बनाएँ तो ऐसे कपड़ा हटा के इसे चलाते रहें। और देखिए, ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप इसे भी किसी भी कांच के जार में भर के और इसको साल तक खा सकते हैं। देखिए, ये कितना अच्छा मुरब्बा बन के कच्चे आम का तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे कच्चे आम का gatagat की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और हमारे पाचन को भी बढ़ाता है। तो देखिए इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ पे कच्चे आम को मैं पहले धो ली हूँ और उसके बाद इसको पिलर की सहायता से छील रही हूँ। यहाँ पे मैंने इसको छील लिया अच्छे से और इसे मैं चाकू की सहायता से इसको छोटे छोटे स्लाइस में काट लूँगी। ये देखिए, यहाँ पे सारे मैंने स्लाइस काट लिए हैं। अब मैं इसे एक बर्तन को गर्म करने के लिए रख रही हूँ। जैसे ही इसका पानी उबलने लग जाए, तब इसमें हम इसे डाल देंगे। देखिए, यहाँ पानी उबलने लग गया है। तो हम इस स्टेज पे जो स्लाइस हमने आम के काटे थे उसे डाल रही हूँ। और इसे तब तक उबालना है जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए, हल्का सा ये घुलने जैसा ना दिखने लग जाए। ये देखिए, अभी ये नहीं पका है ढंग से जैसा हमें चाहिए। इसे अभी थोड़ा और पकाना है। देखिए, यहाँ पे ये पकने, पक गया, हमें इसी तरह का पका हुआ ये चाहिए। ये देखिए, बिल्कुल लग रहा है कि ट्रांसपेरेंट जैसा ये हो गया है। तो इस स्टेज पे हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे छन्ने की सहायता से बाहर निकाल लेंगे। इसका पानी सारा अलग कर देना है इससे।
और इसे हमें ठंडा होने के लिए फिर रख देना है। आप ये ध्यान रखें कि इसका पानी सारा निकल जाए। ये देखिए इसका सारा पानी निकल चुका और ये ठंडा हो चुका है। तो अब मैं इसे मिक्सी के जार में डाल के और ग्राइंड कर ली हूँ। अब एक कढ़ाई को गर्म करें और उसमें इसे डाल दें सारे आम के पल्प को और इसे फिर धीरे धीरे चलाते रहें। अब यहाँ पे मैं गुड़ इसमें डाल रही हूँ। जितना आम है उतना ही हमें यहाँ पे गुड़ भी डालना है। तो गुड़ को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लें। ये देखिए यहाँ पे लगभग हमारा गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। आप इसे अच्छे से मेल्ट होने दें पहले। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ काला नमक। फिर यहाँ पे हम डालेंगे सफ़ेद नमक, थोड़ा सा अजवाइन और साथ ही मैं इसमें हाफ़ चम्मच सोंठ डाल रही हूँ और थोड़ा सा गरम मसाला भी इसमें डाल रही हूँ और थोड़ा सा इसमें जीरा भुना हुआ उसका पाउडर डाल रही हूँ। इसे डाल के आप अच्छे से मिला लें। ये सारे हमारे खाने को पचाने के लिए यूज़ होता है तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। यहाँ पे थोड़े से मैं मेथी के पाउडर भी डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, इसे ज़रूर बनाएँ और इसे जब भी आपको लगे तो ये एक गोली आप खा लें, आपका खाना आपका खाना जल्दी से पच जाएगा। अजवाइन, मेथी सारे हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। हमारे डाइजेशन को प्रॉपर रखता है ये सारी चीज़ें। और इसे अच्छे से चलाते रहें ताकि ये नीचे तले में ना लगे, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा हो जाता है। और हमें इस तरह से इतना गाढ़ा कर लेना है कि एक डो के फॉर्म में दिखने लग जाए। देखिए ये कितना जल्दी अपने आप सारे एक ज़्यादा इकट्ठा हो रहे हैं, यानी इस स्टेज पे हमें गैस का फ्लेम बंद कर देना है। हमें इसी स्टेज में ये चाहिए, इसी कंसिस्टेंसी में चाहिए। तो यहाँ पे मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दे रही हूँ और इसे ठंडा होने के लिए आप इसे रख दें। और उसके बाद शुगर पाउडर इसमें मिला के इसे राउंड राउंड शेप में दें और इसे शुगर पाउडर में रोल करते जाएं। और फिर ये देखिए कितना अच्छा तैयार हो चुका है ये गोली। तो फ्रेंड्स, इसे ज़रूर बनाएं और मेरे को लाइक और शेयर करके ज़रूर बताएं कि कैसा बना है।